हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो लॉ की RTP में लेकर आया हूँ, law CA Intermediate for November 21। बहुत बढ़िया जी, November 21 की RTP. इसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी हैं और आपके केस स्टडीज़ भी हैं। पहले बात करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ना दो तरह के हैं, एक तो केस सिनेरियो हैं और केस सिनेरियो के साथ साथ एमसीक्यूज हैं। फ्लैट केस सिनेरियो, दो केस सिनेरियो हैं और तीन एमसीक्यूज हैं। सर केस सिनेरियो क्या होते हैं? केस सिनेरियो में ना आपके सामने एक सिनेरियो दिया होगा प्रॉपर, आप देखना, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चंस पूछेगा आपसे, जैसे ये देखो, based on the above above facts आप बताइए क्या एमसीक्यूज के क्या होंगे सिचुएशन, 1.1, 1.2, इस तरीके से। ये इसे पहला केस सिनेरियो है, फिर आएगा सेकंड केस सिनेरियो, फिर आएगा सेकंड एमसीक्यू, ठीक है, ठीक है सर। तो ज़रा पढ़ते हैं इसमें क्या कहता है ये, देखिए शुरू करते हैं जी। पहला केस सिनेरियो कहता है रमेश ने नया वेंचर स्टार्ट किया है ऑनलाइन बिजनेस का, ग्रोसरी आइटम सप्लाई करेगा लोगों को, ठीक है, बढ़िया बात है यार, किराना सप्लाई करेगा घर घर पे। उसका पहले जो ऑपरेशंस का एरिया था वो जयपुर था, ठीक है। उसने कुछ नए लड़कों को रखा बाइक देकर और बोला कि यार आपको ना यहाँ से वहाँ डिलीवरी पहुँचानी है ग्रोसरी आइटम्स की, जैसे जैसे ऑर्डर आएंगे आपको सप्लाई करनी पड़ेगी। इसके लिए उसने वेबसाइट भी बनाई, ठीक है, मोबाइल ऐप भी बनाई ऑनलाइन ऑर्डर्स के लिए, ठीक है। उसका फ्रेंड है सुधांशु, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट है। कहता है यार बढ़िया काम कर रहे हो और चल भी रहा है आपका काम, एक काम करो ना यार, आप इसको एक कॉर्पोरेट फॉर्म दो, इसे आप प्रोपराइटरशिप से ओपीसी में ले जाओ। चंगी बात है ये, प्रोपराइटरशिप से ओपीसी बना दो। कहता है ठीक है यार, बढ़िया कह रहे हो आप तो। रमेश एग्री कर जाता है और ओपीसी बना देता है, ask Ramesh for online grocery OPC private limited, और लंबा नाम रख देते जी। ओपीसी बनाता है ask Ramesh for online grocery OPC private limited, precisely कह सकते हैं ओपीसी 1, ठीक है जी। इस ओपीसी में रमेश बनता है मेंबर और अपनी माता जी को बनाता है नॉमिनी। चलो अच्छी बात है यार, माता जी का ध्यान रखा है इसने। शादी नहीं हुई शायद इसकी, अभी देखते हैं क्या होता है आगे। माता जी ਨੂੰ बनाता है जी नॉमिनी, खुद बन जाता है जी मेंबर, ठीक है, अच्छी बात है। आगे उसकी शादी हो जाती है सर, बहुत बढ़िया, रचना के साथ, ये तो होना ही था एक दिन। अब ऑनलाइन बिजनेस, ऑनलाइन बिजनेस का ट्रेंड काफ़ी चल निकला डे टू डे। वो कहता है यार अपना बढ़िया काम चल गया सब्जी सप्लाई करने का, एक काम करते हैं अपन नया काम शुरू करते हैं, मिल्क सप्लाई करेंगे, मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट सप्लाई करेंगे जी। एक और ओपीसी बनाते हैं, उसका नाम रखेंगे Rachna milk product OPC private limited. भूल गया नहीं मानू, भूल गया, कोई बात नहीं। एक ओपीसी बनाई थी इसने, कौन सी? एक ओपीसी बनाई आस्क रमेश, प्रिसाइजली बात करें आस्क रमेश ओपीसी वन, इसमें खुद बना मेंबर और माताजी को बनाया नॉमिनी। दूसरी ओपीसी बनाया Rachna milk product private limited OPC two, अच्छी बात है जी। रचना को बना दिया मेंबर, बहुत बढ़िया, रचना बन गई मेंबर और रमेश खुद बन गया जी नॉमिनी, अच्छी बात है, बढ़िया बात हो रही है। तो मतलब एक में मेंबर है और एक में नॉमिनी है, अच्छी बात है। और यहां माताजी नॉमिनी है और यहां बीवी मेंबर है, ठीक है। एक बात सोचो जरा, कल को, कल को अगर बीवी को कुछ हो जाता है तो रमेश यहां भी मेंबर बन जाएगा। कल को अगर बीवी को कुछ हो जाता है तो रमेश यहां भी मेंबर बन जाएगा। डेथ हो गई, इंसॉल्वेंट हो गई, अनसाउंड माइंड हो गई, तो यहां मेंबर बन जाएगा। यहां पहले से मेंबर है, यहां मेंबर बन जाएगा। याद करो, मैंने बताया होगा या आपने पढ़ा भी होगा कि आप कभी भी दो ओपीसी में लगातार मेंबर नहीं रह सकते, लेकिन अगर आप किसी में मेंबर हो, दूसरे में नॉमिनी थे, नॉमिनी के कारण मेंबर बन गए, तो दोनों में से किसी एक ओपीसी को सेलेक्ट करना पड़ेगा 180 डेज के अंदर। हो सकता है सर कि रमेश जो है इसके डेथ होने पर, इसके अनसाउंड माइंड होने पर मेंबर बन जाए, फिर दोनों में से किसी एक को सेलेक्ट करेगा 180 डेज के अंदर। सर हो तो ये भी सकता है कि माताजी का देहांत हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर माताजी का देहांत हो गया तो रमेश नया नॉमिनी लाएगा 15 दिन के अंदर। सारी पॉसिबिलिटीज हैं। हो सकता है रमेश का ही देहांत हो जाए, सब कुछ पॉसिबल है। चलो अभी रमेश की डेथ की बात तो करेंगे, लेकिन पहले मैंने आपको बताया कि बीवी को कुछ हो गया तो रमेश मेंबर बनेगा, तो दोनों में से किसी एक को सेलेक्ट करेगा वन एट्टी डेज के अंदर, और माताजी को कुछ हो गया तो रमेश नया नॉमिनी लाएगा 15 दिन के अंदर। आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है क्वेश्चन में, बहुत बढ़िया। कहता है जी कुछ समय के बाद माताजी का देहांत हो गया। लो जी, लेकिन उनके डेथ से पहले माताजी ने अपनी जायदाद बनाई थी। हम्म। माताजी ने कहा था मेरा एक और बेटा है। ओहो, तो फिल्मी सीन हो गया पूरा। जायदाद ने बोला मेरा एक और बेटा है सुरेश, सुरेश को नॉमिनी बनाया जाए ओपीसी वन में। माताजी की आखिरी इच्छा थी, उन्होंने जायदाद में लिखी भी कि मेरे जाने के बाद सुरेश को नॉमिनी बनाएं। सुरेश को जब पता चला इस बारे में, रमेश से उसने काफ़ी बहस की, काफ़ी बहस की। बोला माताजी की आखिरी इच्छा थी और तुम्हें इच्छा पूरी करनी चाहिए माताजी की, माताजी की इच्छा पूरी करनी चाहिए। अब माताजी चल बसी, चल बसी तो अब मुझे आप बनाओ सुरेश को, मुझे बनाओ। लेकिन रमेश कहाँ मानने वाला था। रमेश ने बात मना कर दी, कह रहा चल तू किनारे, बीवी बनेगी नॉमिनी। ओफो, पहले शादी हुई तो बीवी को मेंबर बना दिया, माँ को भूल गया, आज भाई आया तो भाई को भगा दिया। ये जायज़ नहीं, ये सही नहीं कर रहे हो आप, ये सही नहीं कर रहे हो, इसका फल जरूर मिलेगा आपको। मतलब बीवी क्या आई, माँ को भूल गए, भाई को भूल गए, माँ चल बसी, भाई से लड़ाई हो गई आपकी, कह रहे हो नहीं बीवी को नॉमिनी बनाऊंगा। चलो खैर कोई नहीं, आपने बना ली तो अच्छी बात है, बनाना भी चाहिए आपके हिसाब से। रमेश के इस डिसीजन से बड़ा दुखी हुआ सुरेश, बड़ा ही दुखी। सुरेश ने धमकी दी रमेश को कि मैं तेरे अगेंस्ट केस फाइल कर दूंगा, लीगल एक्शन लूंगा, तूने विल को नहीं माना है, for not honouring the will. बार बार धमकियां आ रही थी सुरेश की तरफ से, बार बार, और बार बार बहस चल रही थी, लड़ाइयाँ चल रही थी, ठीक है ना, हॉट टॉक्स, बड़े बड़े सब बड़े फसाद हुए। ये सब देखकर बीवी मेंटली अपसेट हो गई। लो भाई साहब, क्वेश्चन बनाने वाले को इक्कीस तोपों की सलामी देंगे आज अपन, पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये देखकर बीवी अपसेट हो गई मेंटली और पागल हो गई। लो जी लो, और बोलो जी, और सर्टिफाई भी कर दिया डॉक्टर ने, बहुत बढ़िया जी, बहुत चंगा। कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट भी चला गया। लो भाई साहब, क्या हुआ रमेश के साथ? माताजी रही नहीं, भाई से बात होती नहीं, बीवी का दिमाग काम करता नहीं, अकेला रह गया जी। कुल मिला के, कुल मिला के बंदा नहीं अकेला रह गया। माताजी चल बसी सुधा, भाई सुरेश लड़ाई झगड़े चल रहे हैं और बीवी पीछे लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, तो बीवी पागल हो गई, अनसाउंड माइंड। सर खतरनाक हो गया ये तो।
देखो सुधा का देहांत हुआ तो क्या सबसे पहली बात, क्या रमेश विल मानेगा क्या? नहीं सर। क्या कंपनीज एक्ट में कहीं भी जायदाद का जिक्र किया गया, जायदाद माननी पड़ेगी, विल माननी पड़ेगी, विल के हिसाब से चलना पड़ेगा, कहीं कुछ ऐसा लिखा है? नहीं सर। क्या अपने हिसाब से अपॉइंट कर सकता है नॉमिनी? हाँ जी कर सकता है, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या सुरेश प्रेशर बना सकता है क्या? नहीं। क्या कोर्ट कुछ कह सकता है क्या? नहीं। जायदाद माननी पड़ेगी क्या? नहीं। ये पहली बात। दूसरी बात, क्योंकि रचना पागल हो गई तो रमेश मेंबर बन जाएगा। अब अगर रमेश यहाँ मेंबर बन गया और यहाँ पहले से मेंबर है तो दोनों में से किसी एक ओपीसी को सेलेक्ट करना पड़ेगा 180 डेज के अंदर। ठीक है सर, आपने पहले बता दिया था, ठीक बात है। आगे बढ़ते हैं ज़रा। अब इस सिचुएशन में रमेश ओपीसी टू के अंदर ही मेंबर बन गया, सही बात है, ओपीसी टू के अंदर ही मेंबर बन गया, वन के अंदर तो मेंबर था ही, इसमें भी बन गया। नहीं कर सकता सर, 180 डेज के अंदर किसी एक को छोड़ना पड़ेगा। चलो ठीक है, बात करते हैं अभी। इतना कुछ इसके जीवन में हो गया, उसका एक दोस्त है, उसे समझाता है, कह रहा है तेरे जीवन में बचा ही क्या, तू एक काम कर, एडवाइस करता है, तू ना फ्री के एजुकेशन दे लड़कियों को, गांव में जाकर फ्री में पढ़ा, फ्री में पढ़ा और फ्री के एजुकेशन दे, कुछ चैरिटेबल कर ले, समाज सेवा। सब्जी बेचने निकला था, मिल्क बेचूंगा, घर वाले ही नहीं रहे, अरे बड़ी बुरी हालत हो गई। मतलब मैं क्या कह रहा हूँ, एकता कपूर के सीरियल में कम ट्रेजेडी होगी, इस क्वेश्चन में इतनी ट्रेजेडी है, गजब ट्रेजेडी है भाई, गजब। रमेश ने बोला यार तू कह रहा है तो मैं बना लेता हूँ, मैं ये काम करता हूँ, बच्चों को पढ़ाऊँगा मैं फ्री में। कह रहा है मैं ना ओपीसी को सेक्शन 8 कंपनी में कन्वर्ट कर देता हूँ। लो भाई एक और ट्रेजेडी, ओपीसी सेक्शन 8 कंपनी में कन्वर्ट नहीं होगी, कान खोल के सुन लीजिए। न तो वो सेक्शन 8 कंपनी के तौर पे बन सकती है और ना ही वो सेक्शन 8 कंपनी में कन्वर्ट होगी। बात आ रही है समझ में? ना वो कंपनी बनेगी ना वो कंपनी कन्वर्ट होगी। ठीक है सर। कहता है इन फैक्ट के बेसिस पे बताइए, बताइए क्या बताएं जी। रचना जो पागल हो चुकी है, इसने कॉन्ट्रैक्ट की कैपेसिटी अपनी बेचारी खत्म हो गई है, सही बात है। आप बताओ नॉमिनेशन कौन करेगा? Who will make the nomination, who will make the nomination, who will make the nomination? कहता है जी रमेश हस्बैंड की कैपेसिटी में है, वो करेगा। कैसी बात कर रहे हो, मतलब क्या यहाँ भी मतलब हस्बैंड है तो वो करेगा? कैसे कैसे ऑप्शन दे रहे हो?
कह रहा है रमेश जो अब मेंबर बन गया है, सही बात, ओपीसी टू का, अब मेंबर के हिसाब से किसी को भी नॉमिनेट कर सकता है। बिल्कुल सही बात है सर, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि मेंबर बन चुका है इसलिए किसी को भी नॉमिनेट कर सकता है, ये ऑप्शन है करेक्ट। आगे पढ़ लेते हैं ना और क्या लिखा है। कह रहा है किसी पर्सन को नॉमिनेट नहीं किया गया, सीजी करेगी नॉमिनेशन, गलत है। कह रहा है रजिस्ट्रार करेगा नॉमिनेशन, ये सब नहीं हो सकता। कह रहा है registrar winding up order pass कर देगा, ये भी गलत है, ये भी गलत है। मेंबर बन गया है ना, वही करेगा नॉमिनेट। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कन्वर्जन हो सकता है क्या ओपीसी का सेक्शन एट कंपनी में? ना सर, नॉट पॉसिबल। कह रहा है हो सकता है, नहीं। कह रहा है नहीं हो सकता। कह रहा है हो सकता है सीजी से पूछ कर, ना जी। कह रहा है बच्चियों को फ्री पढ़ाना सेक्शन एट कंपनी का ऑब्जेक्ट में नहीं आता। हे भगवान, ऐसा कब से और किसने कह दिया? ठीक है ना, ये सब तो आता है सर, चैरिटेबल काम करो, सेक्शन एट कंपनी में आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, सही ऑप्शन ये है। ठीक है सर। कहता है जी रमेश जो है ना ये मेंबर है ओपीसी वन में, ठीक है जी, ये ओपीसी टू के अंदर ही मेंबर बन जाता है, बिल्कुल सही बात है जी, सेकेंड अप्रैल को। ओहो, मतलब ओपीसी वन में पहले से मेंबर हो, ओपीसी टू में और मेंबर बन गए आप सेकेंड अप्रैल को, दोनों में से किसी एक ओपीसी को सेलेक्ट करना पड़ेगा 180 डेज के अंदर। मतलब डेट क्या आ गई, आप ये मानो डेट आ गई जी बच्चा पार्टी, डेट क्या आएगी सर, डेट आएगी आपकी फटाफट से देखो, दो अप्रैल ये हो गए, अट्ठाईस दिन अप्रैल के, इकतीस दिन मई के, तीस दिन आपके जून के, इकतीस जुलाई के, इकतीस अगस्त के, कितने हो गए जी, अट्ठाईस, इकतीस, तीस, इकतीस, इकतीस, ये हो गए वन फिफ्टी वन प्लस उनतीस दिन, मतलब उनतीस सितंबर तक दोनों में से किसी एक को सेलेक्ट करना पड़ेगा। समझ रहे हो ना आप, दो तारीख ही है, अप्रैल के अट्ठाईस दिन, मई के इकतीस दिन, जून के तीस दिन, जुलाई के थर्टी वन और अगस्त के थर्टी वन, उनतीस सितंबर तक किसी एक को सेलेक्ट करना पड़ेगा। कह रहा है एट व्हाट डेट आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा करना पड़ेगा। What date ji, what date, what date, what date, what date. ठीक है सर, उनतीस सितंबर डन हो गया सर, चंगा बढ़िया। आगे बढ़ते हैं। कहता है सुधा के मृत्यु के पश्चात, आफ्टर डेथ ऑफ सुधा, रचना को नॉमिनेट किया आपने नॉमिनी के तौर पे ओपीसी वन में, ठीक बात है। अब अगर रचना इंसेन हो चुकी है तो अब क्या ऑप्शन बचेगा?
कह रहा है रमेश किसी और पर्सन को नॉमिनी अपॉइंट करेगा। सही लग रहा है मुझे तो ये पॉइंट। आगे पढ़ते हैं। कह रहा है रमेश वेट करेगा रचना का सही होने का। अरे भगवान, कैसे कैसे ऑप्शन ला रहे हो ये, रचना सही होगी तभी ला। कह रहा है रचना ऑल दो पागल तो हो गई है लेकिन साइन तो कर ही सकती है। कह रहा है सुधांशु ने मदद की थी कंपनी बनाने में, उसको बना लो आप और लीगल कंसल्टेंट बनेगा। सब गलत है सर, सब के सब गलत है। अब रचना चली गई तो आप किसी और को नॉमिनी बनाएं, क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है सर, बढ़िया चंगा डन है जी। ये है केस सिनेरियो नंबर वन, ठीक है चंगा। अब एक बाकी है और ये भी कर लेते हैं, ठीक है जी। क्या कहते हैं जी, जरा देखते हैं। कहता है जी रौनक और भौमिक दोनों भाई हैं, दोनों डेयरी का बिजनेस करते हैं अपना आराम से, अलग अलग। रौनक के पास दस काऊ हैं, ठीक है जी, रौनक के पास दस काऊ हैं, अच्छी बात है जी। इंस्टीट्यूट ने सारा दिमाग माथा पच्ची करने के लिए आपके लिए ये दिया है, हमारे लिए डिस्कशन किसी भी काम का नहीं। चाहता है एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप आराम से अपने दस पंद्रह मिनट खराब करो, आप बोलो अच्छा एक्सपेंसेस पर ज़रा टोटलिंग चेक कर रहे हो, टोटलिंग सही है या नहीं, ऑडिट करूंगा मैं, मैथमेटिकल एक्यूरेसी चेक करूंगा। अरे नलायकों, ये किसी काम का नहीं, किसी काम का नहीं, ठीक है ना, ये सिर्फ आपके टाइम खोटी करने के लिए दिया गया है, ठीक है सर। तो इसे ना पढ़े ना पढ़ो, और पढ़ना पड़ा तो देख लेंगे कि क्वेश्चन में कितना पढ़ना पड़ता है। <laughs> ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। रौनक का बेटा चिराग, बहुत बढ़िया जी, इंजीनियरिंग कर रहा है डेनमार्क से, ओहो, और फाइनल ईयर में है, बहुत बढ़िया। इंजीनियरिंग भी कर रहा है डेयरी साइंस में, मजे आ रहे हैं भाई साहब, पूरे मजे आ रहे हैं, बढ़िया। मिलना चाहूँगा इंसान से, इसने दोनों एमसीक्यू बनाए, बहुत बढ़िया। आगे पढ़ते हैं ना, मजे तो अब आए, अब मजे तो अब आने शुरू होंगे। उसने इंजीनियरिंग में काफ़ी कुछ सीखा और वो अपने पिताजी को इनवाइट करता है कि आओ यार डेयरी के बारे में, डेयरी के बारे में कुछ चीज़ें आप सीखें। चिराग इंसिस्ट कर रहा है अपने फादर को कि आप ना डेनमार्क आओ, एक आध साल यहाँ रहो, निटी ग्रिटी बारीकियाँ सीखो आप, डेयरी बिजनेस की क्या बारीकियाँ हैं, छोटी मोटी क्या एस्पेक्ट है, छोटे मोटे क्या चीज़ें आप वो सीखो और कहीं ना कहीं अपनी लाइफ भी इंजॉय करो। ओ भाई साहब बढ़िया, मतलब पापा नु बुला रहा है कि भाई आ जाओ डैडी और तुसी लाइफ एंजॉय करो इत्थे डेनमार्क में और बारीकियाँ सीखो जी, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
रौनक अपने भाई से कहता है, भौमिक से, कि यार मेरा बेटा ना मुझे डेनमार्क बुला रहा है एक साल के लिए, वो कह रहा है मेरी गाय की देखभाल कर ले। बेलमेंट प्रतीत हो रहा है। ये क्वेश्चन बेलमेंट बेलमेंट द प्रतीत हो रहा है जी। ये जी बैठा है रौनक, सही बात है। ये जी बैठा है भौमिक, बढ़िया जी। कह रहा है जी मेरे पास नहीं दस काऊ है, याद है। कह रहा है तुसी देखभाल कर लो, टेक केयर कर लो जी। बेलमेंट बना रहा है जी, बढ़िया। ये हो गया बेलर चंगा, ये हो गया जी बेली, बहुत बढ़िया। ये हो गया जी बेलर, ये हो गया जी बेली, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं ज़रा, क्या लिखा है। कह रहा है यार लेबरर काम करती रहेगी अपना काऊ वगैरह को मेंटेन करने में, मिल्क डिलीवरी करने में, आप सिर्फ ना देख लेना काऊ को, थोड़ा नज़र रखना और रेवेन्यू वगैरह कलेक्ट कर लेना, भाई हो आप मेरे, और थोड़ा टेक केयर कर लेना काउस की। कहता है क्लियर कट कहता है रौनक कि टेक केयर कर लेना, ठीक है, जब तक कि वो डेनमार्क से वापस नहीं आ जाता, ठीक है जी। रौनक कहता है भौमिक से कि आप टेक केयर करो, कोई दिक्कत नहीं, मैं पैसे भी दूंगा, दस हज़ार रुपये ले लेना पर मंथ। अच्छा, मतलब बेलमेंट के लिए पैसे दे रहा है दस हज़ार रुपये पर मंथ, बढ़िया सर। ये तो हो गया नॉन ग्रेचुटस बेलमेंट, चंगा जी, बहुत चंगा। ये हो गया नॉन ग्रेचुटस बेलमेंट, सही है सर। रौनक कहता है जी काऊ का ना इंश्योरेंस करवाया गया है, उसके लिए पहले ही प्रीमियम दे दिया एडवांस में और इंश्योरेंस पॉलिसी भी शेयर कर दी भौमिक के साथ। लेकिन रौनक ने एक बात नहीं बताई कि एक काऊ बीमार है काफ़ी समय से और बहुत जल्दी बीमार पड़ती रहती है और उसकी देखभाल करनी पड़ेगी। मतलब नॉन ग्रेचुटस बेलमेंट है और आपने डिफेक्ट को डिस्क्लोज नहीं किया। याद करें आपने पढ़ा होगा डिफेक्ट को डिस्क्लोज करना ज़रूरी है in the case of non gratuitous bailment. आपने डिफेक्ट को डिस्क्लोज नहीं किया मालिक, नहीं किया। भौमिक ने एग्री कर दिया और काऊ को शिफ्ट कर दिया उसके डेयरी हाउस में, ठीक है, डन हो गई सारी बात, सारे टर्म्स फिक्स है। कहीं ना कहीं डिफेक्ट के बारे में नहीं बताया, गलत किया वैसे रौनक ने, गलत किया है। आगे बढ़ते हैं। रौनक और उसकी वाइफ चली गए, चले गए डेनमार्क, ठीक है, डेयरी बिजनेस सीखने के लिए और सब कुछ।
अब भौमिक उसका डेयरी बिजनेस संभाल रहा है। उस एक साल में दो काऊ ने दो बछड़ों को जन्म दिया। बड़े सर बहुत बढ़िया। मतलब जी ऐसा है कि जब ये रिटर्न करेगा ना, याद करिए एडिशन भी रिटर्न करना पड़ेगा, दस काऊ भी रिटर्न करेगा और दो काफ भी रिटर्न करेगा, दोनों रिटर्न करना पड़ेगा, एडिशन मस्ट बी रिटर्न, ठीक है ना, दो काफ रिटर्न करने पड़ेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक काऊ जो अक्सर बीमार पड़ती है, अक्सर, उसने बाकी काऊ को भी इन्फ्लुएंस में ले लिया। अच्छा, क्योंकि हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब समझना ज़रा ध्यान से मैं क्या कह रहा हूँ। एक काऊ, एक काऊ भौमिक की और एक काऊ रौनक की, जो उसके क्लोज कांटेक्ट में थे, वो बीमार पड़ गए। मास्क लगाना चाहिए था काऊ को, दो गज दूरी बिल्कुल है जरूरी, सही बात। मतलब रौनक की एक काऊ तो बीमार थी ही, इसने एक और काऊ को बीमार कर दिया और भौमिक की भी एक काऊ बीमार पड़ गई। मतलब कुल मिला के तीनों काऊ, तीन काऊ बीमार पड़ गई। एक काऊ बीमार थी, उसने एक काऊ भौमिक की और एक काऊ रौनक की जो क्लोज कांटेक्ट में वो बीमार पड़ गई। मतलब कुल मिला के एक काऊ पहले से बीमार थी, किसकी बीमार हो गई, किसकी बीमार हो गई, तीन काऊ बीमार हो गई। ठीक है सर। कुछ समय के बाद तीनों काऊ की डेथ हो गई। ओ हो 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 हो, दो रौनक की और एक भौमिक की। बढ़िया। जब इंश्योरेंस क्लेम मांगा गया इंश्योरेंस कंपनी से, तो इंश्योरेंस कंपनी ने क्लेम देने से मना कर दिया। बोला जी हम क्लेम आपको नहीं देंगे। किन कारणों की वजह से? कारण तो सुन लो जरा। इंश्योरेंस कंपनी कहती है जी एक काऊ जो रौनक की है वो जो बीमार पड़ी थी वो इंश्योर्ड नहीं थी। लो भाई साहब, जो बीमार थी उसका इंश्योरेंस नहीं था। और जो बाकी दोनों काऊ की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है, सीआईडी देखा नहीं उसने, जो दोनों काऊ की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है वो भी क्लोज कांटेक्ट में आई थी, क्लोज कांटेक्ट में, इसीलिए वो दोनों दोनों की डेथ हो गई। मतलब जो बीमार थे उसका इंश्योरेंस करवाया नहीं, उसके चलते और दो मर गई, तीनों काऊ मरी है इसी काऊ के कारण जिसका इंश्योरेंस नहीं था, हम एक रुपये नहीं देंगे। सर गलत तो हुआ है। आपको पता है इस सिनेरियो में क्या होगा? दो काऊ तो मर गई, आठ काऊ का डैमेज आए, सॉरी आठ काऊ रिटर्न करेगा भौमिक इसको, आठ काऊ रिटर्न करेगा भौमिक इसको, और दो बछड़े, बछड़े समझते हो ना, काफ, काफ रिटर्न करेगा। लेकिन जो भौमिक की एक कार मरी, एक कार कह रहा हूँ, एक काऊ मरी है ना, उसके लिए रौनक से कंपेंसेशन मांग सकता है। जो भौमिक की एक काऊ जो मरी है उसके लिए वो रौनक से कंपेंसेशन मांग सकता है, ठीक है ना। आठ काऊ वापस कर देगा, दो काफ वापस कर देगा, और एक जो काऊ मर गई है उसके लिए कंपेंसेशन डिमांड कर लेगा। बढ़िया जी, चंगा।
आगे पढ़ते हैं ज़रा क्या लिखा हुआ है। चलिए जी, अब केस स्टडीज़ पे आ जाते हैं फटाफट से, और केस स्टडीज़ में क्या डिस्कस करना है आप ज़रा देखें। सबसे पहले जो केस स्टडीज़ हैं वो कंपनी लॉ की हैं, उसके बाद बात करेंगे अदर लॉ की। जहाँ तक कंपनी लॉ की बात है, कंपनीज एक्ट तेरह में पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं ज़रा एक बार क्या दिया है। Board of directors of Genex Fashion Limited at its meeting recommended a dividend. अच्छा जी, डिविडेंड रिकमेंड किया है उन्होंने पेड अप शेयर कैपिटल पे, ठीक है। बाद में शेयर होल्डर ने अप्रूव भी कर दिया, बहुत अच्छी बात, ऐसा ही होना चाहिए सर, क्या दिक्कत है। बोर्ड रिकमेंड करे, शेयर होल्डर अप्रूव करें, इससे बढ़िया तो कोई बात ही नहीं है। कहता है जी ये सब तो हो गया, उसके बाद क्या किया डायरेक्टर्स ने की थोड़ी सी बदमाशी। डायरेक्टर्स ने एक और बोर्ड मीटिंग करवाई, अच्छा, वहां पे डिसाइड किया कि जो डिविडेंड शेयर होल्डर को देना है उससे हम एक काम करेंगे, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स खरीद लेंगे। जो शेयर होल्डर, जो डिविडेंड हमें शेयर होल्डर को देना है उससे हम शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स खरीद लेंगे। एक बात ध्यान रखिए सर, सेक्शन 123 लगता है और सेक्शन 123 कहता है जो भी डिविडेंड आपको देना है शेयर होल्डर को वो अगले पाँच दिन में आप ट्रांसफर करेंगे into a separate bank account. कहाँ ट्रांसफर करेंगे बच्चे? सेपरेट बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना जरूरी है पाँच दिन के अंदर। और ध्यान रखिए तीस दिन के अंदर वो डिविडेंड पे करना पड़ेगा, ये आपकी जिम्मेदारी है। मतलब पाँच दिन के अंदर ट्रांसफर करें सेपरेट बैंक अकाउंट में और तीस दिन के अंदर आप पे करें, ये आपकी जिम्मेदारी है। बहुत बढ़िया सर। तो आपने क्या किया सर, आपने तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट खरीद लिए। क्या डायरेक्टर ने सही किया है सर? अगर डायरेक्टर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट खरीद रहा है तो क्या डायरेक्टर ने सही किया है? क्या डायरेक्टर ने सही किया है? बिल्कुल भी नहीं सर, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं खरीद सकते। मतलब डिविडेंड का जो पैसा है उससे डिविडेंड ही बटेगा, आप वो पैसा कहीं और इस्तेमाल नहीं कर सकते, ध्यान रखिए। साथ में आप ये भी लिखा है सर कि डिविडेंड दिया है 45 दिन के बाद। एक अनर्थ नहीं है, दो दो अनर्थ है। पहली बात तो डिविडेंड का पैसा कहीं और खर्च कर दिया, ठीक बात है। दूसरी बात, जो डिविडेंड 30 दिन के अंदर पे करना चाहिए वो 45 दिन के बाद पे किया, डिफॉल्ट है सर, डिफॉल्ट है। इस केस में 127 की पेनाल्टी लगेगी, ध्यान रखना, 127 की पेनाल्टी लगेगी। अच्छा सर, 127 की पेनाल्टी क्या कहती है, अगर आपने डिविडेंड वगैरह नहीं दिया तो डायरेक्टर के लिए फाइन है, ठीक है ना। अगर बात करें, अगर पेनाल्टी की बात डायरेक्टर के लिए, कंपनी के लिए जहाँ तक बात है, कंपनी को 18% का ब्याज देना पड़ेगा इंटरेस्ट के साथ, ठीक है सर। तो कहता है क्या डायरेक्टर का ये एक्ट वायलेशन में है? हाँ जी बिल्कुल है। क्या कॉन्सिक्वेंस होंगे? पहली बात तो डायरेक्टर पेनाल्टी फेस करेगा और दूसरी बात कंपनी इंटरेस्ट देगी 18% पर एनम का। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए।
बोर्ड ने लिस्टेड कंपनी, ओहो, चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपॉइंट किया एज द फर्स्ट ऑडिटर तीस दिन के अंदर कंपनी बनने के। सही किया है सर, बिल्कुल सही किया है। बोर्ड मीटिंग में अपॉइंट किया है और फर्स्ट एजीएम तक ऑफिस होल्ड करेगा, कोई दिक्कत नहीं। पहला डायरेक्टर तो बोर्ड मीटिंग में ही आएगा तीस दिन के अंदर, इन्होंने बोर्ड मीटिंग में अपॉइंट कर लिया फर्स्ट डायरेक्टर को, ठीक है सर, फर्स्ट ऑडिटर को, सॉरी, पहला ऑडिटर तो बोर्ड मीटिंग के अंदर ही आएगा और ये फर्स्ट एजीएम में रिटायर हो जाएगा, आपको पता है। कंपनी है लिस्टेड कंपनी, मतलब इस पे लगेगा रोटेशन का प्रिंसिपल। अगर बच्चों इस पे रोटेशन का प्रिंसिपल लगेगा तो एक बात तो क्लियर है कि अगर फर्स्ट एजीएम में रिटायर होगा, फर्स्ट एजीएम में, तो क्या फर्स्ट एजीएम में रीअपॉइंट हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है सर। सर रोटेशन नहीं लगेगा बेटा, मैं पहले भी कह चुका हूँ आपको कई बैचेस के अंदर कि रोटेशन तब लगता है जब फर्स्ट एजीएम में अपॉइंट किया, सिक्स्थ एजीएम में रिटायर होगा, तब वो रीअपॉइंट नहीं हो पाएगा। जिसे बोर्ड मीटिंग में अपॉइंट किया है उसके ऊपर रोटेशन का फंडा नहीं लगता, मतलब उसका अपॉइंटमेंट तो किया आपने, रिटायरमेंट होगा उससे रीअपॉइंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रोटेशन वाला प्रिंसिपल बोर्ड मीटिंग में अपॉइंटेड डायरेक्टर पे नहीं, ऑडिटर पे नहीं लगता, ठीक है ना। तो कह रहा है सर फर्स्ट एजीएम में उसको रीअपॉइंट कर लिया गया सिक्स्थ एजीएम तक के लिए, ठीक है। आप बताइए क्या बोर्ड का अपॉइंटमेंट करना ठीक था? बिल्कुल ठीक था सर, पहला ऑडिटर तो बोर्ड ही अपॉइंट करेगा तीस दिन के अंदर इनकॉर्पोरेशन से, सही किया बोर्ड ने। क्या फर्स्ट एजीएम में रीअपॉइंट करना ठीक था? हाँ ये भी ठीक था, दोनों ही वैलिड है इस पर लॉ, अपॉइंटमेंट भी ठीक है और रीअपॉइंटमेंट भी वैलिड है, ठीक है सर, डन। आगे बढ़ते हैं सर। किम प्राइवेट लिमिटेड को बनाया गया है तीस सितंबर सोलह को, बढ़िया। पेड अप कैपिटल है जी पैंतालीस करोड़, बहुत बढ़िया। कंपनी का टर्नओवर है जी ढाई सौ करोड़, ओके। हम्म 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 हम्म। अकाउंट्स मैनेजर कह रहा है इंटरनल ऑडिटर को अपॉइंट करने की कोई जरूरत नहीं, इंटरनल ऑडिटर को अपॉइंट करने की कोई जरूरत नहीं। सर सेक्शन 138 कहता है, फॉर योर काइंडली इंफॉर्मेशन मैं आपको बता दूं, डीपीएलटी, डीपीएलटी बोले तो 25 50 100 200, मतलब deposit paid up capital loan turnover, deposit paid up capital loan turnover, अगर इसमें से कोई भी कंडीशन है तो इंटरनल ऑडिट करवानी ज़रूरी है। टर्नओवर 200 करोड़ में करवाना पड़ेगा, हाँ, पेड अप कैपिटल 50 करोड़ में। आपकी पेड अप कैपिटल तो लिमिट से कम है, लेकिन टर्नओवर 250 करोड़ है, इसलिए इंटरनल को अपॉइंट करना ज़रूरी है सर, ज़रूरी है। अकाउंट्स मैनेजर कर रहा है ज़रूरी नहीं है, गलत कह रहा है सर, गलत कह रहा है। आपसे पूछ रहा है बताइए अपॉइंट करना पड़ेगा क्या? यस करना पड़ेगा सर, डन है जी। कह रहा है चार्ज के बारे में बताओ यार, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, और बताइए पेनाल्टी क्या है। 86 की पेनाल्टी लिख देना जी, कोई दिक्कत नहीं है, थ्योरेटिकल है, ठीक है, डन।
येलो प्राइवेट लिमिटेड, चलो जी, अनलिस्टेड कंपनी है, अच्छा 2012 में आपने बनाई है, ठीक है। कैपिटल है 50 करोड़ रुपए, ठीक है। कंपनी स्वेट इक्विटी शेयर इशू करना चाहती है डायरेक्टर एम्प्लॉय को, करो, कोई दिक्कत नहीं है। कंपनी 10% इशू करना चाहती है, लिमिट तो पता है आपको, 15% और 5 करोड़, विच एवर इज हायर, ये टू बी इशूड, जो इशू करना चाहते हो, और टोटल मिलाकर पुराना नया मिलाकर 25% और स्टार्टअप कंपनी 50%। कंपनी 10% इक्विटी शेयर इशू करना चाहती है, 10% करो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टोटल मिलाकर 30% हो जाएगा। ओ हो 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 हो, ये तो नहीं हो सकता सर, ये तो नहीं हो सकता। ये तो तभी हो सकता है जब स्टार्टअप कंपनी होगी, लेकिन आगे तो पढ़ो, कंपनी स्टार्टअप ही तो है। क्या 10% इशू कर सकते हैं? हाँ जी। क्या टोटल मिला के 30% हो सकता है? हाँ जी। क्यों? स्टार्टअप कंपनी है। अच्छा सर एक बात बताइए, सब कुछ ठीक है, हाँ, एक गलती है, स्वेट इक्विटी शेयर में लॉक इन पीरियड होता है 3 साल का, यहां लिखा है 5 साल, कहां लिखा है सर? लिमिट में कोई दिक्कत नहीं है, स्टार्टअप कंपनी 50% की लिमिट है, लिमिट में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लॉक इन पीरियड में दिक्कत है। लॉक इन पीरियड होना चाहिए 3 साल का, यहाँ लॉक इन पीरियड है 5 साल का, यहाँ दिक्कत है। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए ये बढ़िया क्वेश्चन है, बढ़िया बेहतरीन, थोड़ा यहाँ रखता हूँ, ठीक है। देखिए ए बी लिमिटेड की इक्विटी कैपिटल है जी, हम्म, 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 ठीक है, 1 लाख रुपए, ये है ए बी लिमिटेड, ठीक है जी। इसमें एक्स वाई लिमिटेड ने 4000 शेयर होल्ड किए हैं और पी क्यू ने 2000 शेयर, टोटल शेयर 10,000 है, 10 रुपए का एक शेयर है। मतलब आप ऐसे भी तो कह सकते हैं कि एक्स वाई ने होल्ड किया है 40,000 रुपये, ठीक है, कुछ गलत नहीं है इसमें, और पी क्यू होल्ड कर रहा है 20,000 रुपये, कोई दिक्कत नहीं है सर।
आगे लिखा है A B limited R S limited के 20% शेयर होल्ड कर रही है। ये जो शेयर होल्डिंग दी गई है ना 4000 2000 इससे पहले की। अच्छा, A B limited R S limited में कितनी शेयर होल्डिंग होल्ड कर रही है जी? 20%। ये प्रीवियस शेयर होल्डिंग है, लिखा हुआ है प्रीवियस शेयर होल्डिंग, बहुत पहले से होल्ड करती आ रही है। ठीक है सर, अब सुनो असली गेम अब होगा। आरएस लिमिटेड कॉम्पोजिशन कंट्रोल कर लेती है सर इन दोनों कंपनीज के बाद में। आरएस लिमिटेड इन दोनों के कंपोजिशन कंट्रोल कर लेती है। अगर आरएस लिमिटेड इन दोनों के कंपोजिशन कंट्रोल कर लेगी, अगर बोर्ड को कंट्रोल कर लेगी, तो कहीं ना कहीं पीक्यू को और एक्सवाई को आप सब्सिडरी मानेंगे आरएस की, पता चल गया आपको, ये सब्सिडरी आरएस की, ये भी सब्सिडरी हो गई आरएस की। अगर आप किसी भी कंपनी का बोर्ड का कंपोजिशन कंट्रोल करेंगे तो अल्टीमेटली वो सब्सिडरी कंपनी बन गई ना, और सब्सिडरी कोई भी इन्वेस्टमेंट करेगी होल्डिंग का इन्वेस्टमेंट मानेंगे। मतलब अल्टीमेटली आप ये कह रहे हैं कि आरएस लिमिटेड कहीं ना कहीं अब एबी लिमिटेड में अब 60% शेयर होल्ड कर रही है, खुद नहीं सब्सिडरी के थ्रू। याद करिए आपने सब्सिडरी कंपनी के डेफिनेशन में सेक्शन टू प्लस एटी सेवन में पढ़ा होगा कि आप सब्सिडरी कंपनी में खुद भी शेयर होल्ड कर सकते हैं, आपकी सब्सिडरी के थ्रू भी शेयर होल्ड करवा सकते हैं। तो या तो आप खुद होल्ड करते हैं, आपने तो होल्ड किया नहीं, लेकिन सब्सिडरी के थ्रू होल्ड कर रहे हैं 60% शेयर, 1 लाख में 60,000 रुपये के शेयर इनके पास है, मतलब ये बन गई आपकी सब्सिडरी कंपनी, ये बन गई आपकी सब्सिडरी कंपनी। बिल्कुल बनेगी सर, ये पूरा डिस्कशन है टू क्लॉज एटी सेवन के हिसाब से। लेकिन अब सेक्शन 19 भी आएगा। सेक्शन 19 आपसे ज़रूर पूछेगा या इंस्टीट्यूट आपसे ज़रूर पूछेगा, क्या आरएस लिमिटेड अगर, हाँ, क्या एबी लिमिटेड अगर आज सब्सिडरी बनती है तो क्या एबी लिमिटेड को अपनी पुरानी शेयर होल्डिंग सरेंडर करनी पड़ेगी क्या? नहीं सर, पुरानी शेयर होल्डिंग सरेंडर करने की ज़रूरत नहीं है। अगर सब्सिडरी बनने से पहले होल्ड करते आ रहे थे, सब्सिडरी बनने के बाद भी होल्ड करते रहोगे। तो पूछा है इसने क्या AB limited subsidiary RS limited की? बिल्कुल है सर। क्या एबी लिमिटेड पुराने शेयर होल्ड कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है सर, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, सरेंडर करने की ज़रूरत नहीं है। नो लिखा था मैंने, नो नीड टू सरेंडर। अच्छा एक बात बताओ, अगर पुराने शेयर होल्ड करोगे तो वोटिंग राइट मिलेगा क्या? नहीं, वोटिंग राइट मिलता है दो केस में, याद करिए, लीगल रिप्रेजेंटेटिव और ट्रस्टी। ना तो यहाँ वो लीगल रिप्रेजेंटेटिव और ना ट्रस्टी है, तो फिर वोटिंग राइट नहीं मिलेगा। ठीक है, नो नीड टू सरेंडर, लेकिन वोटिंग राइट नहीं मिलेगा सर।
तीसरा सब पार्ट पढ़ना जरा, क्या वोट कर सकती है? नहीं सर। ये क्वेश्चन टू क्लॉज 87 प्लस 19 बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ये बहुत ही बेहतरीन, इस RTP का सबसे बेहतरीन क्वेश्चन है ये, ठीक है ना, एज पर माय ओपिनियन। आगे बढ़ते हैं जी, बढ़िया। Nutty Buddy limited manufacturing premium quality milk based ice cream, बहुत बढ़िया। टू फ्लेवर, फर्स्ट चॉकलेट और सेकंड बटर स्कॉच, ठीक है जी। इन्होंने एजीएम बुलाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए, लेकिन कोरम की वजह से मीटिंग कैंसिल हो गई। डायरेक्टर एनुअल रिटर्न फाइल नहीं कर रहे हैं आरओसी के पास, ये बोलकर कि 60 दिन का समय लगेगा ही नहीं क्योंकि एजीएम ही नहीं हुई। ऐसा है बेटा, अगर एजीएम होती तो एजीएम के दिन से 60 दिन के अंदर रिटर्न फाइल करते एनुअल रिटर्न, याद करिए सेक्शन 92। अगर एजीएम नहीं हुई तो लास्ट डे ऑफ एजीएम, सुन रहे हो बच्चे, लास्ट डे ऑफ एजीएम के, लास्ट डे ऑफ एजीएम के 60 डेज के अंदर आपको एनुअल रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। लास्ट डे ऑफ एजीएम के 60 डेज के अंदर आपको एनुअल रिटर्न फाइल करना पड़ेगा from the last day of AGM. तो एजीएम नहीं हो तो कोई दिक्कत नहीं, लास्ट डे 30 सितंबर निकालेंगे, वहां से 60 दिन के अंदर आप फाइलिंग कर दें, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है सर, बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। 500 इक्विटी शेयर एबीसी लिमिटेड के अमित ने एक्वायर किए। अच्छा ओके, जो ट्रांसफरर है मनोज, उसके, उसके साइन फोर्ज है। लो भाई साहब, कोई भी कर सकता है। ये हो गया बच्चों मनोज, ये हो गया जी अमित, ठीक है जी। शेयर आए लेकिन ट्रांसफर डीड फोर्ज है, किसी ने फोर्ज कर दी हो, क्या पता मनोज के लड़के नहीं कर दी हो, <laughs> कोई भी कर सकता है, ब्रोकर कर दे। अच्छा, अमित के पास शेयर आ गए, क्या अमित को मेंबर बनना चाहिए? नहीं सर, लेकिन तब भी कंपनी ने मेंबर बना लिया, ऐसे बना लिया, चलो ठीक है जी, शेयर रजिस्टर्ड हो गए। इसने ना कुछ शेयर अभी के पास बेच दिए। अच्छा, अभी के पास बेच दिए और अभी ने भरोसा किया शेयर सर्टिफिकेट पे। अभी ने बोला यार आपके ही शेयर है, बोला हाँ, बोला शेयर सर्टिफिकेट दिखाओ, उसने शेयर सर्टिफिकेट दिखाया और अभी ने बोला हाँ यार शेयर सर्टिफिकेट में तो आपका ही नाम लिखा है अमित का, और कंपनी की सील भी लगी हुई है, हम्म फिर ठीक है, तो ठीक है, बात डन हो गई। अब सर अभी ने बात समझना जरा यहाँ पे, अभी ने यहाँ पर शेयर खरीदे on the basis of share certificate, सही बात है। बेचारा ये भी गुड फेथ में है, अमित भी गुड फेथ में है, उसे फोर्जरी के बारे में पता नहीं, और अभी भी गुड फेथ में, इसे फोर्जरी के बारे में पता नहीं, मतलब दोनों ही गुड फेथ में है। क्या अमित मेंबर बन सकता है? नहीं। क्या अभी मेंबर बन सकता है? नहीं, लेकिन अभी को मेंबर बना लिया। अब सर ये सब कुछ हो गया, आपसे पूछ रहा है राइट लाइबिलिटी बताओ मनोज की, अमित की और अभी की। देखो जी, सबसे पहले मनोज का राइट बनता है, मनोज का साइन फोर्ज था, मनोज बोलेगा मेरा नाम वापस लिखो रजिस्टर ऑफ मेंबर में। बहुत हो गया नाटक, कभी अमित के पास जा रहे, कभी अभी के पास, मेरा नाम वापस लिखिए रजिस्टर ऑफ मेंबर में, रिस्टोरेशन डिमांड करेगा, सही बात है। सर ये लोग क्या डिमांड करेंगे? देखो जी, जहां तक कंपनी की बात है, कंपनी डैमेज उस आदमी से क्लेम करेगी, उस आदमी से जिसने फोर्ज डीड फाइल की है। फोर्ज डीड किसने फाइल की है? अमित ने। भले ही वो अनजान था, लेकिन कंपनी डैमेज उससे क्लेम करेगी, अमित से, जिसने फोर्ज डीड फाइल की है। और अभी किससे डैमेज क्लेम करेगा सर? अभी डैमेज क्लेम करेगा कंपनी से, क्योंकि वो बोलेगा सर मैंने आपके भरोसे शेयर खरीदे, मतलब शेयर सर्टिफिकेट में कंपनी की सील थी, एमडी का साइन था, सेक्रेटरी का साइन था, मैंने सब पर मुझे भरोसा हो गया कि शेयर तो इसी के हैं, अमित के। अब अमित पीछे नहीं हट सकता, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन कंपनी पीछे नहीं हट सकती सर। कंपनी तो, अमित तो वैसे भी लायबल है कंपनी के लिए, लेकिन कंपनी लायबल होगी अभी के लिए, क्योंकि कंपनी के शेयर सर्टिफिकेट को पढ़ के इसने शेयर खरीदे हैं, एस्टॉपल लग जाएगा सर कंपनी में। अब कंपनी अपनी लायबिलिटी से डिनाई नहीं कर सकती, कंपनी विल बी लायबल। तो ये सिचुएशन बनेगी, ठीक है ना जी। बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। यादव एक कार्गो ओनर है, इसने वेसल हायर किया वीट को फॉरेन पोर्ट से चेन्नई ले जाने के लिए, ठीक है। वेसल ना फंस गया सर रास्ते में, रीफ कभी आपने सुना हो, समुद्र वगैरह में बड़े ब्लॉक से होते हैं, रीफ थी तो बीच में समुद्र में वो फंस गया वेसल, ठीक है। जो शिप के मैनेजिंग एजेंट थे उन्होंने सेल्वेज एग्रीमेंट साइन किया था मिस्टर यादव के लिए, ठीक है। वो यादव कार्गो ओनर था, ठीक है ना, सही है। तो जो शिप के मैनेजिंग एजेंट थे उन्होंने यादव के लिए सेल्वेज एग्रीमेंट साइन किया। जो, समझना बात को, जो गेहूं थी वो ख़राब होने वाली थी, तो उन्होंने क्या किया, जो शिप में थे वहाँ पे एजेंट्स, उन्होंने पूरी गेहूं बचाई अपने खर्चे पर, पूरी गेहूं बचाई। और ये बात यादव को बता भी दी कि देखो सर, रीफ में फंस गया था जहाज़ और बड़ी मुश्किलात थे, हमने आपकी सारी गेहूं बचा ली, ख़राब नहीं हुई। सर नेसेसिटी है, नेसेसिटी। अर्जेंट सिचुएशन में जब प्रिंसिपल को लॉस से बचाना चाहते हैं तो प्रिंसिपल से, प्रिंसिपल के बेनिफिट के लिए आप काम करेंगे तो प्रिंसिपल कहीं ना कहीं बाउंड होगा उस चीज़ के लिए। यहाँ बनेगी एजेंसी बाय नेसेसिटी। याद करिए, पांच पॉइंट जनरली बताता हूँ। सिचुएशन अर्जेंट है, चाहकर भी कम्युनिकेट नहीं हो पा रहा है, तीन सौ मील दूर है सर, लोकल बोट से कैसे जाओगे आप तीन सौ मील, ठीक है, चाहकर भी कम्युनिकेट नहीं हो पा रहा है, प्रिंसिपल को लॉस होगा सर, आपने गुड फेथ में काम किया होगा और आप कस्टडी गुड्स की आपके पास होगी, सही बात है, तो वहाँ एजेंसी अपने आप बनेगी। यादव को रीइम्बर्स करना चाहिए, लेकिन यादव क्या कर रहा है, यादव मना कर रहा है, मैं रीइम्बर्स नहीं करूँगा, मैं रीइम्बर्स नहीं करूँगा, ठीक है ना, और जो हाँ जो एक्चुअल है वो रीइम्बर्स करेगा, मैं रीइम्बर्स नहीं करूँगा। ऐसा है सर, आपके, आपके गेहूं को बचाने के लिए उसने ऐसा काम किया, जहाज किसी का भी उससे मतलब नहीं है। अगर भले ही यादव ने जहाज को किराए में लिया अपनी गेहूं यहाँ से वहाँ ले जाने के लिए, लेकिन गेहूं तो आपकी बचाई गई है ना, you have to reimburse. मना कर रहे हो, गलती होगी सर, नहीं मानेंगे, ठीक। कह रहे हैं आप बताइए एक्नॉलेज करेंगे या डिक्लाइन करेंगे एक्ट ऑफ सेल्वर? एक्नॉलेज करना पड़ेगा sir, you are bound to acknowledge. कहीं ना कहीं यादव बाउंड है और रीइम्बर्स करेगा, ठीक है सर, बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। राहुल इलेक्ट्रॉनिक शॉप का ओनर है, बढ़िया। प्रियंका उसके पास पहुंचती है एसी खरीदने के लिए, उसका कंप्रेसर बोली कॉपर का होना चाहिए। कुछ ही एसी के कंप्रेसर कॉपर के होते हैं, सारे नहीं होते सर। जैसे ब्लू स्टार है, ओ जनरल है, ये कॉपर के होते हैं। बाकी एलजी, सैमसंग, मैक्सिमम ये सब एल्युमिनियम, लॉयड, वर्लपूल, जितने भी आते हैं सब, ये सब के सब एल्युमिनियम। कहती कॉपर का ही चाहिए मुझे। क्या है कि प्रियंका उधार में गुड्स एसी खरीद रही थी, राहुल ने बोला गारंटर चाहिए मुझे किसी का, तो अरविंद ने गारंटी दे दी, अरविंद ने गारंटी दे दी, ठीक है। राहुल ने एसी बेच दिया अरविंद की गारंटी पर, लेकिन ये बात छुपाई कि ये कॉपर का बना हुआ है, जबकि एक्चुअली में वो एल्युमिनियम का था। लो भाई साहब, क्रेडिटर यहाँ पे समझ गए ना आप, राहुल हो गया क्रेडिटर जिसने गुड्स दिए हैं प्रियंका को और गारंटी दी है अरविंद ने, ठीक है, राहुल हो गया क्रेडिटर। क्रेडिटर ने सर कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट किया है। गारंटी चैप्टर स्टार्ट करते ही आपने पढ़ा होगा बेसिक डिस्कशन है मुझसे भी कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी बनाते हैं तो there must be proper disclosure of facts. अगर आप कोई बात छुपाएंगे तो कहीं ना कहीं वो कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी वैलिड नहीं होगा, ना वहाँ ये लायबल होगा ना वहाँ श्योरिटी लायबल होगा, तो श्योरिटी की लायबिलिटी ऑटोमेटिकली डिस्चार्ज हो जाएगी। कहता है सर ना प्रियंका को पता था ना अरविंद को पता था इस बारे में कि एल्युमिनियम का है। आप बताइए कि अरविंद लायबल होगा? बिल्कुल भी नहीं सर, मतलब ही नहीं बनता अरविंद के लायबल होने का, नो। ठीक है sir, Arvind is not liable, done.
चलो जी आगे बढ़ते हैं, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। अखिल ने प्रोमिसरी नोट बनाया पैंतालीस सौ का देने के लिए भुवन को, बढ़िया, अखिल ने दिया भुवन को, कंडीशन लगाई कि भुवन पेमेंट तभी लेगा जब चमन की डेथ होगी। लो भाई साहब, कंडीशन है डेथ ऑफ चमन, क्या बिगाड़ा है पता नहीं चमन ने इसका, डेथ ऑफ चमन, ठीक है जी। डेथ से पहले भुवन ने इसे आगे इंडोर्स कर दिया और दीपक के पास पहुंच गया, दीपक ले रहा है गुड फेथ में से, ओके दीपक ले रहा है सर गुड फेथ में, मतलब दीपक हो गया एचडीसी। आप बताइए अभी तक चमन मरा नहीं है, क्या दीपक इससे पैसे मांग सकता है अखिल से? <clears throat> याद करें पॉइंट पढ़ा होगा आपने, मैंने ये पढ़ाया हुआ है कि एचडीसी हर प्रायर पार्टी से पैसे मांग सकता है, फिर प्रायर पार्टी ये नहीं कह सकती कि मेरे द्वारा जो एंडोर्समेंट किया गया था वो कंडीशनल था और कंडीशन पूरी नहीं हुई। फिर कोई भी प्रायर पार्टी ये नहीं कह सकती कि मेरी कंडीशन पूरी नहीं हुई, मैं लायबल नहीं होऊंगा। सर अगर आप प्रायर पार्टी हैं, एचडीसी के लायबल होंगे, यहाँ पर मना नहीं कर सकता वो कि चमन की डेथ नहीं हुई तो मैं लायबल नहीं होऊंगा। सर एचडीसी के लिए आप लायबल हैं, ध्यान रखिए। कहता है डेट ऑफ मैच्योरिटी जब दीपक ने पैसे मांगे तो अखिल ने मना कर दिया। कह रहा है सर कि वो तभी दूंगा जब डेथ होगी चमन की। तो क्या दीपक रिकवर कर सकता है अमाउंट? बिल्कुल कर सकता है सर, अखिल से बिल्कुल कर सकता है, बिल्कुल एचडीसी है तो बिल्कुल करेगा। ये क्वेश्चन सही मायने में है तो निगोशिएबल का, इन्होंने गलती से यहाँ रख दिया है जीसी में। क्या क्वेश्चन है जरा देखो। सोहन ने बनाया प्रोमिसरी नोट हजार रुपए का मोहन के लिए सत्रह मई को, payable three months after date. Okay, मतलब ये हो गया सत्रह मई से मानो जून जुलाई अगस्त, बीस अगस्त को मैच्योरिटी। कह रहा है सडन हॉलीडे आ गया बीस अगस्त को मुहर्रम के कारण, सडन हॉलीडे। याद करिए निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में लिखा अगर सडन हॉलीडे आएगा, सडन एक दिन पहले नहीं एक दिन बाद होगा। डिसाइडेड हॉलीडे में एक दिन पहले, सडन हॉलीडे में एक दिन बाद। ठीक है सर। कहता है वेदर नाइनटीन अगस्त और ट्वेंटी फर्स्ट, ट्वेंटी फर्स्ट। फिर कह रहा है यूसेज का रोल क्या है। अरे sir custom is the best interpreter of law, साथ में कॉन्टेम्पोरेनी एक्सपोसिटियो भी लिख देना जब भी कस्टम की बात करें। एक्सटर्नल एड है आपको पता है, ठीक है ना। ठीक है सर, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। ये है RTP, किसकी RTP है सर? ये RTP है आपकी दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, नवंबर इक्कीस कह लो, ठीक है, डन है सर। ये लॉ की RTP, ऑडिट की भी जल्द ही लाएंगे। Bye bye, take care, see you in the next classes.